दोस्तों, अगर आपके bank account में DBT link नहीं है तो गवर्नमेंट की जितनी भी स्कीम्स होती हैं, सरकारी योजनाएं होती हैं, उनका लाभ आपके उस bank account में नहीं मिल पाता है। और इसी के साथ में स्कॉलरशिप का जो पैसा होता है वो भी आपके Aadhaar DBT link account में ही ट्रांसफर किया जाता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप किस तरीके से घर बैठे ही ऑनलाइन अपने bank account में Aadhaar DBT को लिंक कर सकते हैं। इससे रिलेटेड गवर्नमेंट ने एक न्यू पोर्टल भी लॉन्च कर दिया है। पहले जहां आपको अपने bank account में Aadhaar DBT को लिंक करने के लिए बैंकों में जाना पड़ता था, इसके बाद में भी आपके bank account में Aadhaar DBT link नहीं हो पाता था। लेकिन अब आप अपने bank account में ऑनलाइन ही घर बैठे ही DBT को लिंक कर सकते हैं और सिर्फ 24 घंटे के अंदर ही आपके अकाउंट में Aadhaar प्लस DBT link हो जाएगा। दोस्तों, कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, अपने bank account में Aadhaar DBT को लिंक करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है। गूगल में आपको टाइप करना है npci। इसे आप सर्च करेंगे तो दोस्तों फर्स्ट वेबसाइट का लिंक आपके सामने आएगा N P C I dot O R G dot in का। सिंपल आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने npci की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगी। यहाँ से दोस्तों आप जो है अपने bank account में npci Aadhaar DBT को लिंक कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों उससे पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे आपको सबसे पहले ये चेक करना होगा कि आपका कौन सा bank Aadhaar NPCI DBT में पहले से लिंक है। तो उसे चेक करने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पे इस पेज पे आ जाना है। उसके बाद आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे आपको कंज्यूमर का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा Bharat Aadhaar seeding enabler, simple आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन होगा। यहाँ आप देख सकते हैं रिक्वेस्ट फॉर Aadhaar seeding, यानी कि यहाँ से जो है आप अपने किसी भी bank account में Aadhaar npci DBT को लिंक कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों सबसे पहले तो आपको ये चेक करना है कि आपका कौन सा bank account DBT के साथ लिंक है। उसे चेक करने के लिए दोस्तों आप यहाँ पे इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद नीचे आपको थर्ड ऑप्शन मिलता है get Aadhaar mapped status, simple आपको इस पर क्लिक करना है। तो आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको अपना ट्वेल्व डिजिट का Aadhaar नंबर एंटर करना है। उसके बाद नीचे ये कैप्चा कोड आपको सेम टू सेम इस बॉक्स में एंटर कर देना है और उसके बाद चेक स्टेटस के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो आपके Aadhaar कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी यहाँ पे आपको एंटर करना है और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो दोस्तों आपका स्टेटस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप अपने Aadhaar नंबर के लास्ट के फोर डिजिट्स देख सकते हैं और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है मैपिंग स्टेटस का, जिसमें कि आप देख सकते हैं कि हमारे यहाँ पे DBT link है। लेकिन यहाँ पे हमारा कौन सा bank account DBT के साथ पहले से लिंक है उसे चेक करने के लिए दोस्तों हमें यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे सबसे नीचे हमारा बैंक नेम हमें यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो जो भी बैंक नेम यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है वो आपके npci DBT के साथ पहले से लिंक है।
अब दोस्तों अगर आप अपना bank account change करना चाहते हैं, यानी कि न्यू bank account को अपने DBT के साथ लिंक करना चाहते हैं, तो दोस्तों उसके लिए आपको यहाँ पे ऊपर जो ऑप्शन मिल रहा है गेट Aadhaar मैप्ड स्टेटस का, इस पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको रिक्वेस्ट फॉर Aadhaar seeding के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने ये पेज आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आपको ऑप्शन मिलता है एंटर your Aadhaar, तो यहाँ पे आपको अपना 12 डिजिट का Aadhaar नंबर एंटर कर देना है। उसके बाद आपको ऑप्शन मिलता है रिक्वेस्ट फॉर Aadhaar. यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, seeding एंड डी seeding. दोस्तों जैसे कि हम अपने bank account में Aadhaar DBT को लिंक करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें यहाँ पे seeding के ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको ऑप्शन मिलता है सेलेक्ट your bank का, तो यहाँ पे आपको अपना बैंक सेलेक्ट करना है। उसके लिए आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको टाइप करना है बैंक। तो यहाँ पे आपके सामने सभी बैंक्स की लिस्ट आ जाएगी। जिन भी बैंक्स को यहाँ पे ऐड किया गया है वो बैंक्स आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब यहाँ पे टोटल 12 बैंक्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों स्टार्टिंग में यहाँ पे सिर्फ 5 बैंक्स ऐड किए गए थे, उसके बाद 4 और बैंक्स को ऐड किया गया एंड उसके बाद यहाँ पे 3 और बैंक्स को ऐड किया गया। अब यहाँ पे टोटल 12 बैंक्स की लिस्ट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। अब इनमें से जिस भी बैंक में आपका अकाउंट है उस बैंक को आपको सेलेक्ट करना है। दोस्तों अगर आपके बैंक का नेम यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिल रहा है, यानी कि अगर आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में अकाउंट है या फिर यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में अकाउंट है, तो वो बैंक्स कब यहाँ पे ऐड किए जाएंगे उसके बारे में मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे जो है जिस भी बैंक को आप यहाँ पे सीड करना चाहते हैं, जिस भी बैंक में आप अपना DBT link करना चाहते हैं, उस बैंक को यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसा कि हम यहाँ पे कैनरा बैंक को सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको ऑप्शन मिलता है seeding टाइप का। दोस्तों ये यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, आपको यहाँ पे सही से समझना है। यहाँ पे अगर आप फर्स्ट वाला ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं यानी कि फ्रेश seeding, तो इसका मतलब ये है कि अगर आपका पहले से DBT इनेबल नहीं है तो आपको फ्रेश seeding को सेलेक्ट करना है, या फिर आपका पहले DBT इनेबल था लेकिन उसे आपने डिसेबल कर दिया एंड उसके बाद फिर से अगर आप अपना DBT इनेबल करना चाहते हैं, अपने bank account में DBT इनेबल करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको फ्रेश seeding को ही सेलेक्ट करना है। उसके बाद सेकंड ऑप्शन आपको मिलता है movement within the same bank with another account, यानी कि दोस्तों अगर आप सेम bank account को सेलेक्ट करते हैं जो कि पहले आपका bank account सेलेक्ट था उसी bank account को सेलेक्ट करें, लेकिन यहाँ पे अकाउंट नंबर जो है वो डिफरेंट है, तो ऐसे में आपको सेकंड वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको थर्ड ऑप्शन मिलता है movement from one bank to other bank, यानी कि दोस्तों पहले आपका कोई और बैंक सेलेक्ट था लेकिन अब यहाँ पे आप अपना दूसरा bank account सेलेक्ट करना चाहते हैं, तो ऐसे में आपको थर्ड वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। दोस्तों हम यहाँ पे थर्ड वाला ऑप्शन सेलेक्ट करने वाले हैं एंड उसके बाद हमें यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे हमें ऑप्शन मिलता है अकाउंट नंबर एंटर करने का। तो जो भी आपने अपना bank account यहाँ पे सेलेक्ट किया होगा उसका जो अकाउंट नंबर है जो कि आपकी पासबुक पे आपको मिल जाएगा, वो अकाउंट नंबर यहाँ पे आपको एंटर कर देना है।
उसके बाद नीचे आपको कंफर्म अकाउंट नंबर में फिर से अकाउंट नंबर को एंटर कर देना है। अकाउंट नंबर एंटर करने के बाद और उसे कंफर्म करने के बाद नीचे आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको कंसेंट दे देना है इस बॉक्स को टिक करके। उसके बाद आप नीचे आएंगे तो नीचे आपको एक और बॉक्स को टिक कर देना है एंड उसके बाद आप नीचे आएंगे तो नीचे आपको कैप्चा कोड देखने को मिलेगा। ये captcha code same to same आपको इस बॉक्स में एंटर कर देना है और उसके बाद प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो नेक्स्ट पेज आपके सामने आ जाएगा टर्म्स एंड कंडीशंस का। तो दोस्तों यहाँ पे जो है आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करते जाना है और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा एग्री एंड कंटिन्यू का, आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा। दोस्तों आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक्ड होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी यहाँ पे आपको एंटर करना है और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा। यहाँ पे आपको बताया जाएगा Aadhaar number already map to this bank, press OK to initiate the Aadhaar movement to Canara bank if required. आपको सिंपल नीचे ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो नेक्स्ट पेज पे आपका एक रेफरेंस नंबर भी जनरेट हो जाएगा। आपका स्टेटस जो है वो आपको यहाँ पे पेंडिंग देखने को मिलेगा। कुछ सेकंड्स के लिए आपको यहाँ पे वेट करना है और आपकी रिक्वेस्ट यहाँ पे प्रोसेस हो जाएगी। और जैसे ही आपकी रिक्वेस्ट यहाँ पे सबमिट हो जाती है तो दोस्तों उसके बाद जो है आपको 24 टू 48 आवर्स का वेट करना है। उसके अंदर अंदर ही आपके bank account में आपका आधार DBT link हो जाएगा। अब दोस्तों अगर आप अपना स्टेटस चेक करना चाहते हैं कि आपके bank account में आपका आधार DBT link हुआ है या फिर नहीं, उसके लिए आप रिक्वेस्ट फॉर Aadhaar seeding के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे एंड उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे ऑप्शन मिलता है सेकंड वाला चेक your service status का। सिंपल आपको इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे दोस्तों आपने seeding की रिक्वेस्ट की थी तो सिंपल आपको seeding को सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको ऑप्शन मिलेगा रिक्वेस्ट इनिशिएट डेट, जिस भी डेट को आपने यहाँ पे रिक्वेस्ट सबमिट की थी तो वो डेट आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलता है seeding टाइप का, तो आपने seeding टाइप कौन सा सेलेक्ट किया था वो आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद नीचे आपको सेलेक्ट your service का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट सर्विस के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे Aadhaar seeding स्टेटस को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नीचे आपको रेफरेंस नंबर का ऑप्शन मिलेगा, तो जो आपको रेफरेंस नंबर मिला होगा जब आपने रिक्वेस्ट सबमिट की होगी तो वो रेफरेंस नंबर आप यहाँ पे एंटर कर देंगे। उसके बाद नीचे आपको कैप्चा कोड देखने को मिलेगा, ये same to same captcha code आपको इस बॉक्स में एंटर कर देना है और नीचे चेक स्टेटस के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो दोस्तों जो भी आपने सर्विस रिक्वेस्ट की होगी उसका स्टेटस आपको देखने को मिल जाएगा कि आपके bank account में आपका आधार DBT link हुआ है या फिर नहीं हुआ है। अब बात करते हैं कि अगर आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में या फिर किसी और बैंक में अकाउंट है लेकिन वो बैंक अभी यहाँ पे ऐड नहीं हुआ है, तो ऐसे में आपको कितना वेट करना है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे 10 टू 15 डेज का वेट करना है। उसके अंदर अंदर यहाँ पे और भी बहुत सारे बैंक्स को ऐड किया जाएगा और आपका State Bank of India, Union Bank of India, Central Bank of India और भी जो बैंक्स हैं वो भी यहाँ पे ऐड कर दिए जाएंगे। दोस्तों इस तरीके से आप अपने bank account में आधार DBT को लिंक कर सकते हैं। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन होगा तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, मैं उसका रिप्लाई जरूर करूंगा। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिएगा और साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आगे भी आपको हमारे Videos की नोटिफिकेशन मिलती रहे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।